हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टू माई चैनल, योस BFF, बेस्ट फ्रेंट फॉरेवर आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए रिव्यू लेकर आई हूँ सैंफी कॉटेम पैंटी लाइनर का यह 100% और्गेनिक है, बायो डिग्रिडिबल है, इसमें किसी तरह का कैमिकल, सिंथेतिक्स या डाइस यूज नहीं किया गया है यह सैंफी की ओर पैकेजिंग है, अब मार्केट में इसकी न्यू पैकेजिंग आ रही है, जिसकी फोटो यहाँ साइड में पॉप अप हो दी होगी इसकी MRP है, 179 रूपीज मैंने इसे Amazon से खरीदा था, अगर आप इसे Amazon से खरीदेंगे तो आपको एक साथ यह दो बॉक्स मिलते हैं एक बॉक्स की MRP है, 179 रूपीज, तो दो बॉक्स आपको पढ़ेगा, 358 रूपीज पर मैंने इसे Amazon से खरीदा था, तो मुझे इस पे 10% कूपन डिसकाउंट मिल जाएगा Amazon की तरफ से, इसकी न्यू पैकेजिंग की प्राइस है 304 रूपीज, अभी भी Amazon पे 10% कूपन डिसकाउंट मिल रहा है तो अगर आप इसे अभी खरीदेंगे, तो आपको 10% डिसकाउंट मिल जाएगा लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप लिंपी क्लिक करके डिरेक्टरी इस प्रोड़क्ट तक पहुश सकते हैं ओल्ड पेकेजिंग में हमें इस टोटल 60 Panty Liner मिलते थे और नीउ पेकेजिंग में 50 Panty Liner मिलते हैं मतलब एक बॉक्स में 25 Panty Liner पैंटी लाइनर आप यूनिरी इन कॉंटिनेंस, वाइट डिस्चार्ज, लो मेंच्टरल फ्लो डेस के लिए या फिर वरजाइनल पस्पिरेशन के लिए यूज़ कर सकते है और एवरिडे लाइनर आप इसे रिगुलर यूज़ भी कर सकते है इसको यूज़ करना बहुत असान है बस आपको इसको पूपिन करना है और इसके पीछे जो स्टीकर है वो आपको निकालना है और अपने पैंटी पे प्लेस करना है ताकि वो अच्छे से उस पे स्टीक हो जाए आप एक panty liner 8 घंटे तक यूज़ कर सकते हैं 8 घंटे बाद आप उसे change कर दे और दूसरा लगा ले इसमें कोई भी तरह का chlorine bleach नहीं है इसमें color additives नहीं है इसमें किसी भी तरह का chemical scent नहीं है और इसमें किसी भी तरह की fragrance भी नहीं है आईए अब इसे ओपेन करके देखते हैं यह देखिए इसमें टोटल 30 पैंटी लाइनर्ड्स है यह काफी पतला है जैसे कि आप देख सकते हैं यह इस तरह के वाइट ड्रैप में आता है इसको मैं ओपेन करके दिखाती हूं इसकी लेंथ है 15.5 cm इसमें हमें इस तरह के देखिए अंदर ग्रीन कलर की लाइनिंग मिल जाती है पर न्यू पैकेजिंग जो आ रहा है उसके अंदर हमें यह पूरा वाइट कलर का मिलता है और उसके साइड में इस तरह से डिजाइन रहता है उसकी फोटो साइड में यहाँ पॉप फोरी होगी यह काफी पतला है पीछे एडेसिव लगा हुआ बिल जाता है और यह 100% कॉर्टन है तो यह बिल्कुल सेफ है यूज़ करने के लिए इसमें किसी तरह का केमिकल यूज़ नहीं किया गया है पेंटी लाइनर आप पीरेट्स के लास्ट डेज में यूज़ कर सकते हैं जब बलड का फ्लो बिल्कुल कम होता है तो उस वक्त पैड यूज़ करना वेवकूफी होती है क्योंकि पैड उसक वेस्ट होता है ज्यादा कुछ और नहीं तो आप इसे यूज़ करें तो यह वीडियो को भी देखें वीडियो की लिंक आपको एंड में मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन मॉक्स में भी मैं उसकी लिंक डाल दूँगी तो ये थी मेरी रिव्यू इस प्रोडक के बारे में अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूले अगर आपको किसी और पैंटी लाइनर या पैट की रिव्यू चाहिए तो नीचे कम्मेंट करके मुझे बताइए मैं आपके लिए नेक्स वीडियो में उस पैंटी लाइनर या पैट की रिव्यू लेकर आऊंगी See you on my next वीडियो, Till then, Bye Bye झाल झाल झाल